Hello students, class six chapter number seven, साथी हाथ बढ़ाना। अब हम इस पोइम को रीड करेंगे। Let's start. साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। अब इस पोइम में एक इंसान दूसरे इंसान से कह रहा है कि साथी हाथ बढ़ाना, मिलजुल कर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। एक अकेला थक जाएगा, अगर एक ही आदमी सारा दिन सारे काम करता रहेगा तो एक ना एक दिन तो वो थक ही जाएगा। मिलकर बोझ उठाना, क्यों ना हम सब मिलकर इस बोझ को उठाएं और मिलजुल कर काम करें। आगे है, हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। अब वह कह रहे हैं कि हम मेहनत वाले जब भी मिलकर अपने कदम आगे बढ़ाएं तो हमारी मेहनत को देखकर सागर को भी रास्ता छोड़ना पड़ता है और पर्वत को मतलब पहाड़ को भी हमारे आगे शीश झुकाना पड़ता है। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें, हम चाहे तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें, साथी हाथ बढ़ाना। अब वह कह रहे हैं हमारे सीने फौलादी हैं, फौलादी हमारी बाहें हैं, अगर हम चाहें तो हम अपनी मेहनत से चट्टानों में भी राहें पैदा कर दें, मतलब पत्थरों में भी हम अपने रास्ते बना सकते हैं अगर हम सब एक साथ मिलजुल कर मेहनत करके आगे बढ़ते जाएं। ठीक है, आज हम यहाँ तक रीड करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट रीड करेंगे। Okay, thank you.